Hello and welcome friends, C language सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो C language की है। C language में क्या पढ़ना है, देखिए बिना आपको modulus ऑपरेटर के यूज किए हमको एक प्रोग्राम बनाना है odd even का। कैसे बनेगा ये देखते हैं। हैश इंक्लूड, ये हेडर फाइल है आपकी, इसको मैं इंक्लूड कर देता हूं stdio.h, ठीक है। और यहाँ पर मेन फंक्शन बनाता हूं, ये मेन फंक्शन हो गया हमारा। और फिर यहाँ पर कर्ली ब्रेसेस ओपन किया और ओपन करने के बाद यहाँ पर इंट टाइप का डेटा टाइप ले लेता हूँ और एक वेरिएबल x बना लेता हूँ। और अब यहाँ पे लिखता हूँ printf, क्योंकि यूजर को स्क्रीन पे क्या दिखाई पड़ेगा ये तो printf में ही लिखना होगा। तो एंटर अ नंबर, जैसे यूजर कोई नंबर एंटर करेगा तो यूजर एंटर करेगा ना, तो वो उसके ऊपर डिपेंड है, वो इवन भी एंटर कर सकता है, वो odd भी एंटर कर सकता है, तो दोनों ही एंटर कर सकता है। तो हमको पता करना होगा कि वो नंबर इवन है या odd है। तो यहाँ पर फॉर्मेट स्पेसिफायर की बात कर लेते हैं। चूंकि हमने इंटीजर लिया हुआ है तो पर फॉर्मेट स्पेसिफायर क्या होगा, %d होगा, ठीक है। और यहाँ पे कर देंगे एड्रेस ऑफ x, x ही लिया था तो x कर दिया हमने और x में जाके वो वैल्यू स्टोर हो जाएगी। इसके बाद क्या करना है आपको, क्योंकि हमें यहाँ पे modulus ऑपरेटर का यूज ही नहीं करना, सबसे बड़ी दिक्कत ये है। तो यहाँ पे मैं करता हूं if x, इसको modulus करवाता हूं, मॉड्यूलो करवाता हूं 2 से, और अगर रिजल्ट 0 आ जाए, ठीक है, अगर रिजल्ट 0 आ जाए तब तो वो इवन होगा, अदरवाइज odd होगा। ये तो मान लीजिए ऑपरेटर का यूज कर लिया ना, modulus ऑपरेटर का यूज कर लिया, लेकिन हमको modulus ऑपरेटर यूज ही नहीं करना, बिना modulus ऑपरेटर के यूज के हमको ये प्रोग्राम लिखना है। तो ये कैसे होगा, तो इसके लिए हम एक काम कर सकते हैं। यहां पर हम if else की कंडीशन देते समय यहां पर मैं क्या करता हूं, modulus ऑपरेटर हटा देता हूं, अपॉन 2 कर देता हूं, ठीक है, x upon 2 into 2, ठीक है, और is equal to is equal to अगर आंसर x आ जाता है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। तो अब यहाँ पे नीचे आएंगे और ऐसे कंडीशन में यहां लगा देंगे printf, ठीक है, और यहां देंगे even, okay, otherwise else में दे देंगे odd, printf लगाएंगे और यहां पे दे देंगे odd, ODD, ठीक है। तो ये बिना modulus ऑपरेटर के यूज के आप ये प्रोग्राम बना लेंगे, ठीक है। इसको बंद कर दिया हमने और बंद करने के बाद क्या करना है, इसको सेव करना है। तो यहां से चल करके इसको सेव कर लेते हैं, सेव फाइल, और इसको किसी नाम से सेव करेंगे, लाइक यहां पर मैं ये नाम दे दिया मैंने इवन, और यहां पे लगा देता हूं .c, और अब इसको एंटर प्रेस कर देता हूं, ये सेव हो जाएगा। अब यहां से बिल्ड पे जाना है, कंपाइल इसको करवाते हैं। अगर प्रोग्राम में कोई एरर नहीं है तो प्रोग्राम सक्सेसफुली कंपाइल्ड हो भी जाएगा। देख सकते हैं कंपाइल हो गया। अब यहां से इसको रन करवा देता हूं। तो रन करवाने पे हमें क्या नजर आएगा स्क्रीन पे, एंटर अ नंबर। अब वो नंबर इवन है या odd है ये डिसाइड करना काम किसका है, कंपाइलर का। तो ये एंटर प्रेस किया, कंपाइलर ने तुरंत बता दिया कि ये odd नंबर है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहां पर हमने किसी भी प्रकार के modulus ऑपरेटर का यूज नहीं किया। यहाँ पे देख लीजिए आप, यहीं पर मैंने यूज किया और मैंने यहाँ डिवाइड ऑपरेटर का यूज किया, modulus ऑपरेटर तो यूज ही नहीं किया, और ये आसानी के साथ बता देगा। अब चलिए एक बार और रन करवाते हैं, इस बार 4 टाइप करते हैं तो ये कह रहा है इवन, तो करेक्ट है। तो उम्मीद करता हूं कि बात समझ में आई होगी कि ये कैसे करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो शेयर करें। Thank you for watching this video.